Satyam news webtv पर वक्त हो चला है bhadohi जिले की खबरों का। सुप्रभात, आदाब, नमस्कार। आज शुक्रवार की खबरों में एक बार फिर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। bhadohi जिले की फटाफट खबरों को लेकर हाजिर हूं मैं नसीर कुरैशी। खबरों की शुरुआत करते हैं इस बड़ी खबर से। सुरियावा इलाके के विजयपुर में संचालित होने वाले मिनी बैंक की संचालिका से नकाबपोश बाइक सवार बदमाशों ने शस्त्र के बल पर लूट की घटना को अंजाम देकर फरार हो गए। मिनी बैंक संचालिका कई बार बदमाशों से भिड़ गई और एक बदमाश को हाथापाई के दौरान गिरा भी दिया था। सुरियावा इलाके के बीरमपुर निवासी अजीत कुमार की पत्नी सविता देवी बड़ौदा बैंक का विजयपुर में मिनी बैंक संचालित करती थी। सविता देवी सुबह मिनी बैंक पर बैठी हुई थी, तभी बाइक से चेहरे पर मास्क लगाए दो बदमाश पहुंचे। एक बदमाश बाइक से उतरा और सविता के पास पहुंचकर उसके चेहरे पर शस्त्र लगाकर पैसा लूटकर भागने लगा। मिनी बैंक संचालिका सविता ने पैसा लेकर भाग रहे बदमाश से हाथापाई भी की, लेकिन तब तक बदमाश फरार हो गए। मिनी बैंक संचालिका से दिन दहाड़े हुए लूट की वारदात के बाद डीआईजी आरपी सिंह भी पहुंच गए थे। उधर SP doctor Anil Kumar, CO Bhadohi Ajay Kumar Chauhan सहित Suriyawan Durgaganj police, crime branch व फॉरेंसिक टीम भी घटना स्थल पर पहुंच गई थी। पुलिस सीसीटीवी फुटेज को भी खंगाल रही है। मिनी बैंक संचालिका सविता देवी ने वहां मौजूद लोगों से मदद भी मांगी थी, लेकिन महिला की मदद के लिए कोई आगे नहीं आया। अकेले महिला बदमाशों से हाथापाई करती रही। इस दौरान एक बदमाश महिला के हाथापाई से गिर भी गया था। शस्त्र के बल पर बाइक सवार बदमाशों ने 75,000 रुपया लूटकर फरार हो गए। उधर सविता देवी का कहना है कि उसने कुछ पैसे को बदमाशों से छीन भी लिया था। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच पड़ताल में जुटी हुई है।
और मैं यहाँ पे बैंक ऑफ बड़ौदा का भी चला रही हूँ। सुबह यहाँ पे एक आदमी आया था, वो खड़ा हो गया था। अगले बार अगला आदमी आया यहाँ से अंदर, मेरे को लिया था, लगा दिया। फिर हमसे वो हाथापाई करने लगा। मारपीट में हम भी गिर गए, वो भी गिर गया। पैसा लेके वो चल दिया। 80,000 था उसमें से, और हम छीन भी लिए। उसको पकड़ लिए, फिर यहाँ पे गिर गया। अगला आदमी उसको पकड़ के ले गया। फिर हम दौड़ते हुए वहाँ पे गए, वहाँ पर भी हाथापाई किया। फिर हमको यहाँ पे लगा दिया। फिर मारपीट होने लगी और लोग खड़े थे, बोले आइए मदद के लिए, ये नकली लिए है, अगर ये मारेगा भी तो हमको मारेगा पहले। लेकिन कोई आया नहीं, आगे नहीं बढ़ा। फिर हम वहाँ तक उसको खदेड़ते हुए गए, वहाँ रोड पे वो गिर गया, फिर भी कोई नहीं आया। तब हम दौड़ते हुए आए, यहाँ पे मोबाइल लिए, मोबाइल से फ़ोन लगाए।
चौरी इलाके के बरदहा गांव में हंसराज विश्वकर्मा नामक व्यक्ति के कच्चे रिहायशी मकान में आग लग गई। आग लगी कि इस घटना में 1.5 लाख नगद सहित शादी के लिए रखा कीमती कपड़ा व अन्य गृहस्थी का सामान जलकर खाक हो गया। बरदहा निवासी हंसराज विश्वकर्मा के मुताबिक वह बाजार गए हुए थे। परिवार की महिलाएं बाहर बैठकर धूप ले रही थी। इसी दौरान रिहायशी कच्चे मकान से धुआं उठने लगा। पड़ोसी व परिजन कुछ समझ पाते तब तक आग ने मकान को अपने चपेट में ले लिया था। मई में हंसराज विश्वकर्मा के पुत्र की शादी है। मकान में 1.5 लाख नगद सहित शादी के लिए कीमती कपड़ा व सामान रखा हुआ था, जो जलकर खाक हो गया। ग्रामीणों ने निजी संसाधनों से आग पर काबू पाया। आग लगने का कारण शॉर्ट सर्किट बताया गया है। महिलाओं का रो रो कर बुरा हाल है।
1.5 लाख रुपया निकाले राजन भैया।
bhadohi जिले में गुरुवार को उस वक्त हड़कंप मच गया जब ज्ञानपुर इलाके के सिंहपुर व असनाव बाजार के मल्लूपुर ग्राम सभा के प्राथमिक विद्यालय चक हरिवंश पसियान कला के स्कूली बच्चों की तबीयत बिगड़ने की सूचना आने लगी। देखते ही देखते दोनों स्कूलों में हड़कंप मच गया। गांव में अफरा तफरी फैल गई। बताया जाता है कि फाइलेरिया अभियान के तहत स्वास्थ्य विभाग द्वारा स्कूली बच्चों को दवा पिलाई गई थी। फाइलेरिया की दवा खाते ही कुछ बच्चों की तबीयत बिगड़ने लगी। अध्यापकों की सूचना पर आनन फानन में एम्बुलेंस को सरकारी स्कूलों में भेजा गया और तबीयत बिगड़ने वाले बच्चों को जिला अस्पताल में भर्ती कराया गया था। मुख्य चिकित्सा अधिकारी डॉक्टर संतोष कुमार चक ने जारी प्रेस विज्ञप्ति में कुल 9 बच्चों की तबीयत बिगड़ने की बात कही है। प्राथमिक उपचार के बाद अस्पताल लाए गए बच्चों को उनके घरों के लिए भेज दिया गया था। bhadohi जिले के सिंहपुर व असनाव इलाके के विद्यालयों में फाइलेरिया की दवा खिलाने के बाद बच्चों की बिगड़ी तबीयत की बात bhadohi जिले में जंगल के आग की तरह फैल गई। सूचना मिलते ही जिला अस्पताल खचाखच भीड़ से भर गया था। मौके पर सपा नेत्री अंजनी सरोज भी पहुंच गई थी, जहां बच्चों के परेशान अभिभावकों को ढाढ़स बधाते हुए सपा नेत्री ने चाय, पानी, बिस्किट जैसे सामानों का इंतजाम किया और मुख्य चिकित्सा अधिकारी से वार्ता कर हर हाल में बेहतर चिकित्सा सुविधा उपलब्ध कराए जाने की मांग की। उधर सपा नेत्री ने जिला अस्पताल में मौजूद पेयजल व्यवस्था की भी पोल खोलकर रख दी। पेयजल के लिए परिसर में बने शीतल पेयजल भवन के गेट पर ताला लटका हुआ था, टोटियां गायब थी, गंदगी का अंबार था। अस्पताल में पेयजल की दुर्व्यवस्था देख सपा नेत्री व्यवस्थाओं की पोल खोल दी।
ज्ञानपुर मुख्यालय सरपतहा में एक कार ने बाइक में टक्कर मार दी। बाइक पर सवार ऊज इलाके के सीकी चौरा निवासी नीरज कुमार विश्वकर्मा, राजदेई विश्वकर्मा व 3 वर्षीय कृष्ण कुमार विश्वकर्मा नामक बच्चा घायल हो गया। बताया जाता है कि सीकी चौरा निवासी नीरज विश्वकर्मा अपनी मां राजदेई विश्वकर्मा व 3 वर्षीय पुत्र कृष्णा विश्वकर्मा को लेकर बाइक से सनगडी जा रहे थे। तभी सरपतहा मुख्यालय के समीप कुत्ते को बचाने के चक्कर में एक कार बाइक से जा भिड़ी। हादसे में बाइक पर सवार तीनों लोग घायल हो गए। टक्कर से बाइक व कार क्षतिग्रस्त हो गई थी। सभी घायलों को जिला अस्पताल ज्ञानपुर में भर्ती कराया गया। सूचना पर पुलिस भी पहुंच गई थी। डीआईजी आरपी सिंह गुरुवार को औराई पहुंचे थे। डीआईजी ने पहले औराई थाने का निरीक्षण किया, अभिलेखों के रख रखाव की पड़ताल की, लंबित विवेचनाओं को पूरा करने का डीआईजी ने निर्देश दिया। उसके बाद दल बल के साथ डीआईजी औराई में रूट मार्च पर निकल पड़े, जहां राष्ट्रीय राजमार्ग सहित सड़कों पर किए गए अतिक्रमण को हटाए जाने का निर्देश दिया है। डीआईजी के पहुंचने से पुलिस महकमे में हड़कंप मचा रहा। सड़क किनारे बेतरतीब खड़े वाहनों व पटरियों पर अतिक्रमण कर सजाई गई दुकानों को हटाने का डीआईजी ने निर्देश दिया है। साथ में CO Aurai UP Singh, inspector Gagan Raj Singh सहित तमाम पुलिस के जवान मौजूद रहे। सुरियावा इलाके के अलग अलग 3 स्थानों पर किए गए अतिक्रमण पर तहसील प्रशासन का बुलडोजर गरजा है। तहसीलदार भदोही सत्यपाल प्रजापति ने बताया कि सुनील कुमार तिवारी ने भीमसेनपुर के अतिक्रमण को लेकर न्यायालय का दरवाजा खटखटाया था, जहां तहसीलदार कोर्ट ने बेदखली का आदेश दिया था। आदेश के बाद राजस्व टीम गांव में पहुंची थी, जहां घनश्याम व सुनील कुमार द्वारा किए गए अतिक्रमण को हटाया गया। इसी तरह चकमार्ग पर भी अतिक्रमण की शिकायत मिली थी। चकमार्ग से भी अतिक्रमण हटाते हुए एडीओ पंचायत ने काम शुरू करा दिया है। इसी तरह निमकौड़िया तालाब की भूमि की तरफ एक व्यक्ति द्वारा मकान का बारजा निकाल लिया गया था। इस अतिक्रमण को भी बुलडोजर से गिरा दिया गया है। टीम में भारी पुलिस बल के साथ नायब तहसीलदार बलवंत उपाध्याय, ईओ सुरियामा सोनल जैन, थाना अध्यक्ष राकेश कुमार सिंह, राजस्व निरीक्षक श्याम लाल, लेखपाल सुरेंद्र कुमार, रजनीश बघेल आदि मौजूद रहे। bhadohi नगर पालिका इलाके के घमापुर में एक माह पहले बिछाई गई पेयजल पाइपलाइन के चलते प्रतिदिन हजारों लीटर जहां जल की बर्बादी हो रही है, वहीं घमापुर मोहल्ले में जल जमाव बना हुआ है। पाइपलाइन लीकेज होने के चलते लोगों के घरों तक पानी नहीं पहुंच रहा है। मोहल्ले के नजरुद्दीन शाह, जुल्फ कैफ, सजीरुन मुस्लिम शाह जैसे मोहल्ले वासियों ने बताया कि एक माह पहले पेयजल पाइपलाइन बिछाई गई थी, ठेकेदार द्वारा लापरवाही बरती गई, जिसके चलते जगह जगह से पाइपलाइन लीकेज कर रही है और प्रतिदिन जल की बर्बादी हो रही है। घरों तक पानी नहीं पहुंच पा रहा है। पाइपलाइन बिछाने के लिए उखाड़ी गई सड़कें भी इसी हाल में छोड़ दी गई है। मोहल्ले वासियों ने अधिशासी अधिकारी जीलाल का ध्यान आकृष्ट कराते हुए समस्याओं से निजात दिलाने की मांग की है।
bhadohi कोतवाली पुलिस व क्राइम ब्रांच टीम को वाहन चोरी के मामले में बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। रेकी कर वाहन चोरी करने वाले दो वाहन चोर को गिरफ्तार कर एक कार व बाइक बरामद की गई है। अपर पुलिस अधीक्षक राजेश भारती व सीओ bhadohi के नेतृत्व में एसपी डॉक्टर अनिल कुमार के निर्देश पर चलाए गए अभियान में bhadohi शहर के रसपुरा से चोरी की गई कार बरामद करते हुए टीम ने एक बाइक को भी कब्जे में लिया है। गिरफ्तार दोनों आरोपियों में रविशंकर पाल bhadohi कोतवाली इलाके के धौरारा रुद्रपुर का व अनिल यादव प्रयागराज के खीरी कंचनपुर का निवासी बताया गया है। पुलिस के मुताबिक इन दोनों आरोपियों पर कई मुकदमे दर्ज हैं। गिरफ्तार करने वाली टीम में रजपुरा चौकी incharge Mahesh Kumar Singh, head constable Abrar Ahmad व प्रभारी स्वाट टीम के उप निरीक्षक Pradeep Kumar, head constable Tufail Ahmad, Narendra Singh, Nagendra Yadav व कांस्टेबल मन्नू सिंह शामिल रहे। औराई दुर्गा पूजा पंडाल अग्निकांड में झुलसे श्रद्धालुओं की मदद के लिए पीड़ित परिवार डीएम दरबार पहुंचा था। सामाजिक कार्यकर्ता नीतीश चौबे के साथ अग्निकांड के पीड़ित परिवार डीएम दरबार पहुंचकर मदद की गुहार लगाई है। नीतीश चौबे ने डीएम से मुलाकात कर दुर्गा पूजा पंडाल अग्निकांड में झुलसे पीड़ित परिवार को मदद दिए जाने की मांग की है। कहा कि बचे हुए पीड़ित परिवार को मुआवजे की मदद दी जाए, साथ ही झुलसे बच्चियों के सर्जरी के लिए जिला प्रशासन पहल करे। हालांकि पीड़ित परिवार को डीएम गौरांग राठी ने हर संभव मदद देने की बात कही है। आपको बता दें कि पिछले दिनों औराई तहसील में 18 पीड़ित परिवार को bhadohi जिला प्रशासन द्वारा 50-50 हजार रुपए का मुआवजा चेक दिया गया था। छुट्टा पशुओं के आतंक से परेशान औराई ब्लॉक के नटवा गांव के लोगों ने यूपी डायल 112 पुलिस बुला ली। शिकायत के बाद यूपी डायल 112 पुलिस तो पहुंच गई, लेकिन इस समस्या को लेकर काफी देर तक खुद पुलिस भी परेशान रही। नटवा गांव के लोगों ने बताया कि गांव में छुट्टा पशुओं का आतंक इस कदर कायम है कि घर से निकलना भी दुश्वार हो गया है। आए दिन हमले से लोग घायल हो रहे हैं। खेतों में खड़ी फसल को भी छुट्टा पशु नुकसान कर रहे हैं। छुट्टा पशुओं के डर से व समस्याओं से निजात पाने के लिए नटवा के लोगों ने हेल्पलाइन नंबर 112 पर फोन कर दिया। पुलिस तो मौके पर पहुंच गई, लेकिन इस समस्या को लेकर वह खुद परेशान हो गई। ग्रामीणों का कहना है कि छुट्टा पशुओं के हमले से अब तक कई लोग घायल भी हो चुके हैं। ज्ञानपुर तहसील इलाके के चकडोडर से पहुंचे वनवासी समाज के लोगों ने आवासीय पट्टा दिए जाने की गुहार लगाई है। डीएम को पत्र सौंपते हुए शीला, लक्ष्मी, बसंती, उषा, प्रभावती सहित दर्जनों ने कहा कि वह सभी मुसहर समाज से हैं और बेहद गरीब है। मेहनत मजदूरी करके जीविकोपार्जन करते हैं, रहने के लिए भूमि नहीं है। पट्टा दिए जाने के नाम पर हल्का लेखपाल द्वारा 5000 रुपया रिश्वत मांगा जा रहा है। चकडोडर के मुसहर समाज के लोगों ने डीएम bhadohi को पत्र सौंपते हुए आवासीय पट्टा दिए जाने की गुहार लगाई है।
अभोली के कुड़वा गांव निवासी कथावाचक व आदर्श नव उत्थान रामलीला समिति के अध्यक्ष शेषमणि दुबे का निधन हो गया। कथावाचक के निधन की खबर फैलते ही आसपास के इलाकों में शोक की लहर दौड़ गई। शेषमणि दुबे काफी समय से बीमार चल रहे थे। उनकी उम्र 72 वर्ष बताई गई है। घर पर ही उन्होंने अंतिम सांसें ली। शेषमणि दुबे काफी मिलनसार व धार्मिक व्यक्ति थे। पुरोहित पंडित के साथ शेषमणि दुबे कथावाचक भी थे। उनके निधन से आसपास के कई गांव में शोक की लहर दौड़ गई। उनके घर पर शोक संवेदना व्यक्त करने वालों का तांता लगा रहा। गोपीगंज का ककराही पूर्व माध्यमिक विद्यालय पिछले कुछ दिनों से अराजक तत्वों के निशाने पर है। शिकायत के बावजूद भी नुकसान पहुंचाने वाले अराजक तत्वों पर कार्रवाई न होने से उनके हौसले बुलंद हैं। ककराही के पूर्व माध्यमिक विद्यालय की प्रिंसिपल पुष्पा अग्रवाल ने बताया कि आए दिन अराजक तत्व विद्यालय को नुकसान पहुंचा रहे हैं। बाउंड्री वाल, शौचालय पर लगी टंकी की पाइप, टाइल्स, दिव्यांग शौचालय की दीवार, खिड़की, दरवाजे को क्षतिग्रस्त कर रहे हैं। विद्यालय परिसर में लगे पौधों को भी नष्ट किया जा रहा है। शरारती तत्वों के कारस्तानी से विद्यालय के लोग काफी परेशान हैं। अराजक तत्वों की इस करतूत की शिकायत कई बार की गई, लेकिन कार्रवाई न होने से ऐसे शरारती तत्वों के हौसले बुलंद हैं। स्कूल की प्रिंसिपल ने एक बार फिर गोपीगंज पुलिस को शिकायती पत्र देते हुए शरारती तत्वों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। डाटा प्रबंधन को लेकर भारतीय जनता पार्टी ने औराई के ममहर में एक कार्यशाला का आयोजन किया था, जहां डाटा प्रबंधन व उसके उपयोगिता के बारे में जानकारी दी गई। जहां डाटा प्रबंधन के बारे में कार्यशाला में मौजूद लोगों ने पार्टी पदाधिकारियों व कार्यकर्ताओं को जानकारी दी। बैठक में अश्विनी श्रीवास्तव, सतीश शंकर जायसवाल, संजय मिश्रा आदि मौजूद रहे। डीएम गौरांग राठी की अध्यक्षता में कलेक्ट्रेट सभागार में राजस्व व कर करेत्तर की समीक्षा बैठक संपन्न हुई है। अधिकारियों के साथ हुई बैठक में डीएम ने राजस्व वसूली बढ़ाए जाने का निर्देश दिया है। कम वसूली होने पर नगर पालिका परिषद bhadohi व ज्ञानपुर नगर पंचायत के कर निरीक्षक का डीएम ने वेतन रोकने का निर्देश दिया है। डीएम ने पेट्रोल पंप, राइस मिल, शराब की दुकानों, गैस एजेंसियों पर औचक निरीक्षण करने का भी निर्देश दिया है। बैठक में डीएम ने प्रभागी वनाधिकारी को अवैध रूप से चलने वाली आरा मशीनों पर कार्रवाई करने का भी फरमान जारी कर दिया है। डीएम ने 5 बड़े बकायेदारों पर कार्रवाई करने का भी निर्देश दिया है। डीएम ने सभी उप जिलाधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा कि भूमि विवाद मुकदमों का निस्तारण कराएं, अन्यथा कठोर कार्रवाई की जाएगी। बैठक में डीएम ने सरकारी भूमि सहित तालाबों पर हुए अतिक्रमण को हटाए जाने का सख्ती के साथ निर्देश दिया है।
शिकायतों के आधार पर satyamnews पर चलने वाली तमाम खबरों में शिकायतकर्ताओं द्वारा आरोप प्रत्यारोप एक दूसरे पर किया जाता है। ऐसी खबरों का satyamnews की टीम, रिपोर्टर, सूत्र या satyamnews से जुड़ा कोई भी सदस्य इसकी पुष्टि नहीं करता। शिकायतकर्ताओं के अपने व्यक्तिगत आरोप होते हैं। satyamnews इन आरोपों की पुष्टि नहीं करता। इसी अपील के साथ आपका दिन मंगलमय हो। अब नसीर कुरैशी को दीजिए इजाजत। नमस्कार, आदाब।
ताज़ा खबरों के लिए satyamnews को सब्सक्राइब करें।